अगर ट्रेन चल रहा है और ट्रेन ड्राइबर ट्रेन चलते हुए में सो जा रहा है तो क्या होगा ट्रेन पलर जाएगा या ट्रेन टकरा जाएगा क्या होगा आप वीडियो के आम तक बन रहे हैं आपको पूरे जनकारी मिलेगा कि क्या होगा गाइज कौन सा एक ऐसा मचली है जो कि कोई वर्षों तक बीना पानी पिए हुए जिन्दा रह सकते हैं आप लोग को सुन कर यह होस उर गया होगा की यह कैसा मचली है जो कि कोई वर्षों तक बीना पानी पिए हुए जी सकता है उस मचली का क्या नाम है लूंग फिस लूंग हुए रहता है वहां मचली ऐसा है जो कई वर्षों तक बीना पाने पीए हुए जिन्दा रह सकता है जो आप एक कॉप कॉफी को पीते हैं जिसको इस्टामिना पूरा करता है पूर्ण करता है आप कौन सा दूसरा फॉल या कुछ खाए कि उतना इस्टामिना पूरा कर देगा आपको और सेहत के लिए बहुत अच्छे भी माना जाता है उस फ़ल का क्या नहमें अगर आप एक कॉप कॉफी के जगा एक आप अगर सेव खा रहे हैं तो इस्टामिना आपको पूर्ण हो जाएगा और उसी परकार आपको एनर्जी मीलेगा कॉफी की तरह इसलिए आप से परसंद करते हैं मैं आपको वदायता हूं कि चावल रोटी और भी जो पदार्थ है जो हम लोग को पता भी नहीं है सब इससे अधिक पसंद किया जाने वाले हैं चावल जो की 50% बिगतियों का पसंद है केवल चावल है अमेजान है जो ऑक्सीजन पूरे दुनिया में कितन ऑक्सीजन चाटा है मैं आपको रताता हूं कि अमेजान के दुरे दुनिया है उस में आधिया नदिया है कौन सा देश है उस नदिया का जंसंख्या कितना है मैं आपको लाता हूँ कि 120 नदिया है जो कि किस देश में है जमाइका जमाइका देश में सबसे अधिक नदिया है 120 नदिया है जो जमाइका देश में है कौन सा जानवर है या जीव है जिसके बच्चे जम लेने के बाद कुछ ही घंटे के बाद वह दोर सकता है यानि कि दोर चलना ही दौर सकता है और पूरे स्पीड के साथ हैं कौन सा जानवर है आप लोग उस जानवर का जानते होंगे लेकिन नाम आप शुनते हैं करेंगो ओं माई गो यहां जानवारता है जी मैं आपको बताता हो कि घृषूरे के जो बच्चे जाम लेते हैं वहां कुछ ही सकेंड के बाद दोरने लगते हैं कुछ ही समाई आने कि कुछ एक च्छन आधा घंटा ये घंटा कि बाद वहां दोरने लगते हैं को आप घोरे को आप दाथ देखकर ही बता सकते हैं कि यहां घोरा है या घोरी आप उसे दाथ से ही अंदाजा कर सकते हैं जी हाँ आप कैसे देखेंगे दाथ से आप दाथ से क्या बता सकते हैं कि पुरुस घोरा होता है उसमें 40 होता है दात और जो घोरी होता है उसके 36 होता है इसी के कार्ण बताया जाता है कि यहां पूर घोरे हाँ या गोरी कौन सा ऐसा मचली है जिसके चार आख होते हैं मैं मचली की बात कर रहा हूं मैं पूरे जीव जन्तु की बात कर रहा हूं जैसे कि कोई जीव जन्तु या कोई बेखती है जिसके चार आख होते हैं औहों पर जाती कौन सा है वह मचली पर जाती है जिसके चार आख होते हैं औहों मचली का क्या नाम है उस इनेबल पेस एक ऐसा मचले है जिसका नाम बहुत अजीव है उसके चार आख होते हैं मानव का कौन सा आंग है जहां पर सबसे अधीक कोस्का घिड़े हुए हैं एक साथ बहुत अधीक कोस्का मिस्तित है जो कि बहुत हैं अधीक कोस्का है आप लोग याँ बात सुनकर जो हमारे दिमाग उसमें सबसे अधीक कोस्का है मैं पर नहीं बता दिया था आपको अगर किसी समय ट्रेन ड्राइबर सो जा रहा है गाली चलाते समय जब ट्रेन चल रहा है उस समय ट्रेन ड्राइबर सो जा था क्या होगा ऐसा तरफ कभी नहीं होता है कि ट्रेन ड्राइब जाने कि कोई परक्रेनाइक कर रहे हैं नहीं हरन मजा रहे हैं नहीं ब्रेक लगा रहे हैं तो आटोमाइटिक यो सलो होना इस्टार्ट रहता है और एक मेट के अंदर वहां एक किलमेटर ट्राइक करना के पौर में ही रूप जाता है जिसके कारण ट्रेंड्राइबर ही नहीं